नमस्ते कैसे हैं आप ठीक हूँ अच्छे नागरिक की तरहा घर पर हूँ और सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो कर रहा हूँ जब आप अप्लिकेशन पे रजिस्टर करते हो तो आपका मुबाइल नमबर और नाम, उम्र, लिंग, व्यवसाय और आपने पिछले 30 दिनों में कहां यात्रा की है आदी की जानकारी मांगी जाती है यह आप आपसे Bluetooth और GPS location आउन रखने का भी निवेदन करता है यह information किसके पास जाती है? आपके द्वारा दी गई जानकारी encrypt करके सुरक्षित तरीके से सर्वर पे store कर दी जाती है पिर मैं कहां जाता हूँ? किस से मिलता हूँ? यह सब जानकारी भी क्या? सर्वर पे store होती है? नहीं! अगर आप किसी अन्य व्यक्ति जिन्होंने यह आप इंस्टॉल किया है उनके संपर्क में आते हैं तो यह आप यही जानकारी आपके मोबाइल में ही store कर लेता है encrypt करके ओके! तो यह जानकारी मोबाइल के बाहर नहीं जाती? नहीं! यह जानकारी तभी सर्वर पे भेजी जाती है और उप्योग की जाती है अगर आप COVID-19 पॉजिटिव पाए जाते हैं समझा अगर मैं COVID-19 पॉजिटिव हो क्या तो इस डेटा से सरकार उन सब को जो जाने अंजाने मेरे संपर्प में आये थे उनको सतर्ख कर देगी जिससे वो अपनी चांच करा सके किलकुल सही अगर सब ठीक है तो सरकार भी डेटा नहीं उप्योग करेगी आपकी प्राइवेट इन्फोमेशन प्राइवेट और सिक्योर ही रहेगी क्या मैंजी जानकारी हमेशा के लिए स्टोर रहती है नहीं, आपके मोबाइल से जानकारी 30 दिनों में डिलीट कर दी जाती है और सर्वर से 45 दिनों में सिर्फ उनकी जो COVID-19 पॉजिटिव हो उनकी जानकारी सर्वर से 60 दिनों में डिलीट की जाती है यह तो बहुत अच्छा आप है, यहां मेरी नीजी जानकारी भी सुरक्षित है और मैं सेथ भी रहूंगा, सारे डाउट्स क्लियर हो गए, आरू कि सेतु आप ही सही तरीका है, करोना को हराने का